अपना जोलोजी का टॉपिक चल रहा था उसमें यूनिट फर्स्ट में अपना कंप्लीट था यूनिट सेकेंड तो कल मैंने आपको फाइलम की बता दिया था फाइलम में अपने लास अपना पढ़ा था कॉंसा कोडेट्स कोडेट्स में अपना कंप्लीट हो गया था आज अपन यह स्टार्ट करते हैं यूनिट फर्ड देखो आपको पता है कि जुलोजी के अधर अपने तीन यूट चलती है तीन अपने सेक्षन होता है ए बी और सी ए सेक्षन से एक क्योशन से एक क्योशन होता है अब आपन आपने यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं आपको पता है जो यहाँ पे एक कोसी यहाँ repeating होता है उसके आपने स्ट्रक्शर की बात करेंबे कि उसके अंबर किस प्रकार की ऊसकी सरष्ण पाय जाती है यह नहीं मॉर्फोलोजी की उसका क्लासिफिकेशन की किस प्रकार का उसका क्लासिफिकेशन होता है उसके डाइग्राम में आपन देखेंगे उसके बाद में आपन देखेंगे किसमें कौन-कौन सी क्रियाएं कंप्लीट होती है और सारी क्रियाएं होने के बाद में पर रिप् कि जो amoeba है उसका classification यहाँ पे देखते हैं कि यह किस phylum का animal है तो जो amoeba है वो protozoa animal है प्रोटोजोवा और इसमें अपन बोलते हैं कि जो amoeba की जो body structure होती है उसके अंदर क्या प्रजेंट होता है nucleus इस पस्ट प्रकार का केंद्रक पाया जाता है क्योंकि केंद्रक के division के आदा प्रोटोजोवा और यहां पर हम बात करेंगे class rhizopoda ध्यान देना इसकी जो class होती है rhizopoda order amoeba और यहां पर genus की बात करेंगे amoeba और species कौन सी होगी proteus सबसे जाला पाई जाने वाली amoeba proteus ही होती है अब अपन बात करेंगे कि यहां पर habitat habitat की बात करते हैं कि जो amoeba यहां प प्रकार के क्योंकि इनका body structure only अको सी का से ही हो यहां पर या क्या होता है डौला पो होता है और सारे की सारी क्रियाई भी किसके दौर और गात की कहोती है complete होती है amoeba कि जो body structure होती है कैसी होती है redeem human skills कि क्यों इसका आखार fiction नहीं होता है एनियमी ताकार की इसकी क्या होती है सारीरिक सरशना होती है हम यह नहीं बोल सकती है कि यह कैसा जीव है यानि कि stability के आधार पर इसका safe के आधार पर हम fix नहीं कर सकते लेकिन हम बोल सकते हैं इसकी body जो कैसी है वो एनियमी ताकार की है यूनि शवलर एनिमल एर इसके अंधर की अपरज़ेंट होता है यह नुकलियस इसके पाया जाता है अब आपन यहां पर सबसे पहले यहां पर अपन मॉर्फोलोजी की बात करते हैं कि इसकी मॉर्फोलोजी क्या है यानि कि यह जो amoeba जीव है इसकी आकारी की सरचना कैसी होती है तो आकारी की सरचना में अपन amoeba देखें तो amoeba की एक species मैंने बताई आपको amoeba proteus amoeba proteus के बारे में भी बात करेंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा जो जाती है वो इसी की पाई जाती है अब देखो सबसे पहला अपना जो point आता है वो कौन सा आता है यहाँ पे size और safe का आता है यानि आकार यानि आकरती का हम इसी में बात कर सकते हैं safe size और color की भी बात कर सकते हैं यानि इसका रंग कैसा होता है सबसे पहले आपन देखें कि amoeba की आकरती है वो कैसी है ए नियमित आकार की अकरती होती है इसका कोई निश्चित रूप नहीं होता है इसके विबिन भागों पर क्या पाया जाते हैं देखो आपको अंगली नुमा क्या दिखाई दे रहे हैं उभार दिखाई दे रहे होंगे तो यह जो अंगली नुमा उभार है इनको क् शुडो पोडिया कहा जाता है शुडो एक मिनट शुडो पोडिया इने कहा जाता है यानि ये क्या कहलाएंगे कूट पाद कहलाते हैं ये क्या करते हैं अमिवा की आकरती पर अंगुली नुमा उभार पाये जाते हैं और इनका development बथाओंगे कि यह कुडपात बने खिस क्रिकार है तो यहाँ पेम सबसे वजे इनकी क्या कार रहे है आकार और आकरती की बात कारे है इनका जो aangaar होता है यहाँ पे हम बीद करेंगे कि इसका जो aangaar होता यहाँ पौइंट 6 mm तक इसका क्या होता है व्यास होता है सेफ एंड साइज में अपन देखते हैं अमीबा में यहां पे सेफ एंड साइज में देखो यहां देखते हैं कि यहां पे यहां पे इसका कितना बता है एम एम व्यास इसका होता है जीव का यह कैसे होता है रंगहीन प्रकार के होते हैं और आकरती कैसी बताई मैंने इसकी आक प्रकार की ये होते हैं अब यहाँ पर सेफ्न साइस की बात विए अमीबबा का जो शरीर होता है ये कैसे होंगे। Unicellular प्रकार के Unicellular ये होते हैं jItanaी भी सिह ने जो complete होगी वह only एग कोशीका के द्वरा क्या होती है complete होती है, नेक इसका कि मैं व्यास ग्यात कर सकते हैं इनकी ज़ातिय होती है उसमें ब्रक्ष ये कि इनकी की होती है तो इनका ज्याली रूपी शरीर हो अब इनमें अपन सामान्य सरशना की अपन बात करके चलें कि इनकी जो सामान्य सरशना होती है वो किस प्रकार की होगी तो कोसी का के अंदर क्या पाया जाएगा यानि कि जो इनकी कोसी का होती है इसमें आपको अंदर की तरफ देखो क्या दिखाई दे रहा है विखरा रूप दूसरा आपने यहां पर बात करें साइटो प्लाजम की बात करें कोसी का द्रव की बात करेंगे तो पहला आपने पास हो गया प्लाजमा लेमा की दूसरा आपने पास कौन सा हो गया यहां पर साइटो प्लाजमा कोसी का द्रव हो गया तीसरा कौन सा हो गया नुकलियस की बात करेंगे तो तीसरा कौन सा हो गया केंद्रक तो पहरा अपन किसकी पात करें प्लाजमा लेमा की यहनी Rods किस परकार कि इसके अंदर होती है तो दिखो एनियमित आकार कि इसके अंदर क्या है अमीबा की सरषणnal इस्ट्रक्चर है इसके अंदर सबसे पहला पॉइंट तीन सक्षेन में अपने इसको डिवाइट करें सबसे पहला है कौन सा प्लाजमा लेमा जिसे क्या कहा जाता है प्लाजमा कहा जाता है प्लाजमा कला दूसरा कौन सा है अपने पास साइटो प्लाजमा जिसे क्या कहा केइंदरक कहा जाता है सबसे पेले अपने पास क्यों सी ऑगी प्लाज्माब्स मेंब्रेन करे और अवरंड जाता है जिसे क्या कहा जाता है PSY कोसिक के उपर देखो बाहर की तरफ एक आउटलाइन दिखा या या आटनर्यै इसको क्या कहेंगे यहां पे एक पतली लचिली जिली पाई जाती है जिसे क्या कहा जाता है प्लाजमा लेमा या प्लाजमा मेंब्रेन कहा जाता है इसके अंदर यहां पे इसके बाहर की और कोई भी आवरेंट प्रेजेंट नहीं होता किस प्रकार के हो गी थिक प्रकार की होती है यांटी है और इस प्लाजमा लेबा के हुटार के होगा सब razor cell membrane होती है इस cell membrane के भी यहां पे क्या होती है जो थिकनेस होती है इसमें layered वाला जो portion होगा वो आउटरी होता है inner के अंदर क्या present होता है liquid या food इसमें पाया जाता है अब देखो यहां पे जो plasma lemma है यह protein है पधार्दों से है और protein के इस तर से बनिये क्या present होती है membranus में पाया जाती है अब यहां पे देखें कि इनके अंदर कुछ प्रकार के यहां पर क्या पाया जाएंगे mucoproteins के अणू भी इसमें पाया जाते है mucoproteins के अणू किसमें present होगे यहां पे plasma lemma में भी इसमें present होते है next अबन बात करें कि कैसी होती है द्रड होती है लेकिन परन्तु यानि कि कुछ में ही कैसी होगी यह लचीली प्रकार की flexibility का भी गुनिस के अंदर पाया जाता है यहां पे हम बात करें कि इनका जो जैसे ही animal की growth होती है यहां फिर हम देखें यहाँ पे संकुचन की जो क्रियाएं पाये जाती है तो शरीर की व्रदी और कूटपाध का formation का ये क्या नहीं करती है अवरोध नहीं करती है उनके बीच में यह barrier का का अरिय नहीं करती है क्योंकि जैसे कूटपात का formation होता है तो इसमें भी क्या होगी growth इसके अंदर होती है plasma membrane के अंदर plasma membrane में यहाँ पर मैंने बोला कि इसके अंदर क्या present होता है micro, vlicea फिर बोल सकते है सुक्ष्मांकूर भी इसके अंदर पाये जाते है यह सुक्ष्मांकूर क्या करते है इनके बाहरी सतय पर यह क्या होता है चिपचिपे रखने का कारी होता है तो चिपचिपी बनाए रखने के लिए आपे क्या प्रजेंट होंगे सुक्ष्मांकूर इसमें पाये जाते है plasma जो membrane होती है कैसी होती है यहां पर हम बोल सकते हैं यह selective permeable membrane भी होती है चैनात्मक पारगम्य जिली जिसे बोलते हैं तो यह क्या करती है जो चैन वाले पधार्त होते हैं उन्हीं को आवागमन में यह क्या होती है helpful होती है तो यह जो plasma membrane की हम इसमें बात करें अमीबा के अंदर यह कैसी होग है एक शमता पाई जाती है जिसको बोल सकते हैं कि इनके अंदर पुनर जनन की शमता पाई जाती है जो plasma membrane इसके लिए क्या होती है helpful होती है इसके बाद में मैंने बोला कि इसका जो यहां पे इसमें protein और वसा के अनू पाए जाते है protein के अनू का कारी होता है कि शरीर का मर्मत करना तो यहां पे जो protein के जो अनू होंगे वो क्या कर देंगे यहां पे recovery करने के लिए यानि कि कोई भी चोट ग्रस भाग होता उसको recover करने के लिए protein क्या होती है इसके लिए helpful होती है जो क्या करती है जनतु को नस्ट होने से क्या करती है बचाती है इसमें कोसी की है पाचन के लिए कोशी के पाचन के लिए पीनोसाइटोसिस और फैगोसाइटोसिस आपको पता है दो प्रकार की क्रिया होती है कोशी का के अंदर एक तो होती है एंडोसाइटोसिस एक होती है एक्जोसाइटोसिस एंडोसाइटोसिस के अंदर आपने आपको बता है कि या तो ठोस पधार्तों का अंतेग्रेंड या फिर सॉलिड पधार्तों का अंतेग्रेंड होता है जिसके दोरान यहां पर क्या होगा कि जो endocytosis होता है जिसमें pinocytosis एक होता है कौनसा यहां पर phagocytosis पीनो के अंदर liquid बदार्दों का अंतरग्रेंड होगा और यहां पर phagocytosis में क्या होता है solid पदार्दों का क्या होता है अंतर ग्रहित कर लेती है तो यहाँ पे कोसी की पाचन के लिए पीनोसाइटोसिस और फैंगोसाइटोसिस की क्रियाइन के अंदर पाई जाती है शमता पाई जाती है तो यह सारा किसके लिए बदाया आपने प्लाजमा मेंब्रेन के बारे में सैकिन अपना कौन सा आता है यहाँ पे कोसी का द्रव यानि साइटोप्लाजमे तो जो प्लाजमा लेमा के अंदर की तरफ या फिर बोल सकते हैं साइटोप्लाजमे के बाहर जो प्लाजमा मेंब्रेन जो होती है जैनि प्लाजमा मेंब्रेन क ये द्वारा जो गेरावा भाग होता है जिस तरल को गेरे वे रहती है उसे क्या कहा जाता है। प्लाजमा मेंब्रेन उसके अंदर की तरफ क्या प्रजेंट है मैट्रिक्स उस मैट्रिक्स में यह सरशनाएं पाई जाती है तो यहां पे बाहरी जो आपको यह बाहरी जो परत दिखाई दे रही है इसे तो क्या बोल जाता है एक्टो प्लाजमा मेंब्रेन में बाहर की तरफ यहां ब्लैक डोटेड से मैंने बनाया है वो तो कहलाता है एक्टो प्लाजमा जो रैड डोटेड से जो मैंने बताया है वो क तरल पधार्त होता है जो कैसा होता है रंग हीन होगा रंगीन के सासत कैसा होगा पारदर्शी होगा पर्मियवल होगा और कणी का रहित होता है देखो अंदर की तरफ तो कण पाये जा रहे हैं लेकिन इस मेंब्रेन में आपको क्या दिखाई नहीं दे रहे हैं यहाँ पर पा काचाब इस सतर काचाब इसतर कैसा होता है पारदशी प्रकार का रंग हीन होता इसमें कणे नहीं पाये जाते हैं इसलिए इसको क्या कहा जाता है काचा बिस्तर भी से कहा जाता है अब बात करेंगे कि जो काचा बिस्तर होता है इस काचा बिस्तर के साथ साथ यहां पर भीतर की और क्या प्रजेंट है यहां पर इसके अंदर दो प्रकार का एक तो प्लाजम जैल और एक होता है प्लाजमा शोल देखो अमीबा की एक साइड होती है एंटिरियर पॉस्टिरियर अगर वाले भाग और पस्च वाले भाग में यहां पर पस्च वाले भाग में गाड़ा पधार्थ पाया जाता है जिसे क्या बोल जाता है प्लाजमा शोल कहा जाता है यह प इता यहां पेडा होती हुआ है यहां पर अंगुली नुमा क्या मन जाते है उभार बन जाते हैं इन अंगुली नुमा उभार को ही क्या कहा जाता है यहाँ पे अंगुली नुमा उभार क्या कहलेंगा शुडो पोडिया कहलाते हैं यह शुडो पोडिया क्या करते हैं यहाँ पे लोको मोशन की क्रिया में हेल्पफूल होते हैं नेक्स अबन बात करते हैं कि यहाँ पे दो प्रेकार की ग्रिया होगि solation और gelation की ग्रिया, पीछे की तरफ क्या बनेगा gel, आपको एक sol gel model आएगा उसमें में बताऊंगे कि किस प्रेकार सी यह क्या होता है, convert होता है अब देखो यहाँ पे endoplasm है, endoplasm एक क्या इस्तर बनाता है, काचा बिस्तर बनाता है जबकि बाहर की तरफ act होगा, अंदर की तरफ कौन सा होगा, endoplasm होगा इस endoplasm में अनेक प्रेकार की vacuol पाई जाती है, उस vacuol में अपन बात करें कौन सी बरेगी contractile vacuol, संकुचन, seal, यहाँ पे रिक्तिका, साथी साथ food vacuol, food vacuol के बादे बनती है water vacuol, यहाँ पे इनका कारी अलग-अलग होता है contractile vacuol आपको पता है, संकुचन करने में helpful होता है, साथी साथ रिक्तिकाओं के परासरन नियमन में, यहाँ पे ओस्मो रेगुलेशन में भी helpful कौन होती है, contractile vacuol होती है जो कि क्या करती है रिक्तिकाव के अंदर यहाँ पर ओस्मो रेगुलेशन की क्रिया को कम्पलीट करने में helpful होती है फूड वेक्योल क्या करती है फूड का यहाँ पर वितरंड करने में helpful कौन सी होगी यहाँ पर food वेक्योल होती है Water vacuole जो होती है क्या करती है यहाँ पर water का यानि कि वितरन करने में helpable होगी वो कौनसी होगी water vacuole होती है तो endoplasm में विबिन प्रकार की vacuole पाई जाती है contractile vacuole यहाँ पर सबसे पहले contractile vacuole होगी है कैसी होगी एक छोटे बुलबुले नुमा यहाँ पर पानी के जो बुलबुले होते है उस परकार की गोला कार सरशना होती है जो amoeba के center point के अंदर पाई जाती है जिसे क्या बोल सकते हैं endoplasm कहा जाता है इसके अंदर ही बात कर सकते हैं इनमें एक विसिस्ट परकार की सरशना बुलबुले के समान उसे क्या कहा जाएगा contractile vacuole कहा जाएगा इसके चारो और क्या पर्जेंट होती है plasma कला पाई जाती है और plasma कला की भी कोन सी membrane एक पतली लचीली membrane पाई जाती है या जिल्ली का आव इसमें बोल सकते हैं mitochondria इसमें पाए जाते हैं और जिसका जमा होता है यह है रिक्तिका का क्या करती है Osmo regulation का कारी है यानि कि परासरण नियमन की क्रिया के लिए क्यों helpful होगी यहां पर यह contractile vacuole हाथ यह इसके अंदर निरंतरता से क्या करती है थिक भी होती है यानि कि हम large भ इसका द्रव में निरंतर जो क्रियाएं चलती है उसमें जलकी मात्रा का प्रवेश करवाना साती साथ उनमें contraction करना और यहां पर रिक्तिकाओं के द्वारा उन्हें बाहर की तरफ रिमूव करने का कारी भी किसका होता है contractile vacuole का होता है second upon कौनसी बात करेंगे food vacuole की तो व इसम कुछन सील कौनसी होगी food vacuole होती है यह दानिया कैसी होती है इनका जो आखार होता है वो एनियमित आकार होता है और इनमें कुछ होती है जो fix आकार लेती है तो इनको क्या बोल सकते है नियमित आकार की भी होती है यह क्या करेगी आकरती और आकार में यानि भोजन के क और इनका यानी कोसिकाओं का जो नंबर होता है इनका फिक्स नहीं होता है और यह अधिकांस थे धानिये क्या करती है यहाँ पे जो food material के दुरानी यहाँ पे जो आपचित भोजन होता है उसको क्या करती है बाहर रिमूग करने का कारिये भी कुन करती है food vacuum करती है last third number आती है अपने पास कौन सी water vacuum ये जो water vacuum आपको दिखाई दे रहे है food vacuum के साथ साथ इनकी भी संक्या fix नहीं होती है और यहाँ पे food vacuum के साथ साथ जो water vacuum होती है ये छोटी छोटी पारदर्शी होगी और कैसी होगी रंगहीर होती है और ये जल से भरी सरसंकुचन सील धानिया होती है ये तो ऐसंकुचन सील होती है लेकिन water vacuum कैसी होती है संकुचन सील होती है लेकिन यहाँ पे हम बाद यानि कि इसका जो function है वो fix यानि कि ग्यात नहीं है लेकिन बोला जाता है ये water का और यहां पर क्या करती है रेगुलेशन करने का वांगया इसके लिए यह किया आपको इसके दोराण क्या होता है इसमें लोकोमोशन की क्रिया पाई जाती है आपको मैंने अंगूली नुमा जो उभार बताए उनको क्या कहा जाता है शूडो पोडिया कहा जाता है लास्ट में अपना इसमें जो आएगा वो आएगा रिप्रोडक्शन तो कली अपना नेक्स एक क्लास है उसके दोरानी अपना चेप्टर कंप्लीट हो जाएगा